नमस्कार बच्चो आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास 9 एसस्टी सामाजिक विज्ञान की वरक्षीट नमबर 17 यानि कारे पत्रक सिंख्या 17 को ये आपकी 17 अगस 2021 की वरक्षीट रहेगी और आज की वरक्षीट भी काफी easy, interesting रहने वाले जिसमें जियोग्रोफी भुगोल का second chapter भारत का भोतिक सवरूप पढ़ना जारी रखेंगे और उसमें हम बात करेंगे द्वीप समू की कि भारत में कौन से परमुक द्वीप समू पाए जाते हैं, उन दोनों द्वीप समू की क्या परमुक विशेशताई हैं और कैसे वो एक दूसरे से अलग हैं ये सब कुछ हम इस वरक्षीट में समझने की कोशिश करेंगे तो चलिए शुरूआत करते हैं आज की स्वरक्षीट की सबसे पहले हम इनकी लोकेशन देखते हैं तो भारत के जो दीप समू है उनको हम दो भागों में बांट सकते हैं, यान कि कितने भागों बांटा जासकता हैं, दो भागों में उसमें पहला जो भाग है वो है लक्ष दीप समू जो की अरब सागर में केरल के तट के पास पाए जाते हैं यहाँ पर है लक्ष दीप समू दूसरा जो हमारा दीप समू है वो है बंगाल की खाड़ी में पाए जाता है और है हमारा अंडेमान और निकोबार दीप समू ओके य हो गए इनकी location अब पहले हम अंडेमान, निकोबार दिपसमों को समझेगे जो अंडेमान निकोबार दिपसमों यह बंगाल की खाड़ी में और उत्तर से दक्शन की तरफ फेले दिपों की एक माला यानि की एकरंख ला है जैसे यहां हो गया, यहां हो गया, यहां हो गया, यहां हो गया, तो यह एक लंबी माला की तोर पर उत्तर्शे दक्षिन में फेले हुए है, इसका जो उत्री भाग है, उसको बोलते हैं अंडेमान, और जो दक्षिनी भाग है, उसको बोला जाता है निकोबार, इनके निर्मान की ब हैं यानि कुछ जो भुगोल होएता है वो ये मानते हैं कि जो परवत सिरंखलाएं वो जल के अंदर डूबी हुएं उसका जो बाहर निकलाव भाग है वही अंडेमान निकोबार दीप समोएं ये देश की सुरक्षे के लिए काफी महत्पुन है क्योंकि अगर हम बात करें पूरवी भारत की दक्षनी पूरवी भारत की तो यहां पर शेनिक द्रिष्टी से ये काफी महत्पुन होते हैं दूसरा ये जो हमारे पादप और जन्तु है उनकी विविद्दा के लिए यानिकि हमारे floron, forna की बात करें, वन और वन्यजिय olur की बात करें तो उसके बे उसके लिए काफी महत्पुन है, तीसरा, प्रेटन की द्रिष्टी से भी ये काफी महत्पुन है, यानि यहाँ परहाजारों लाधों की संख्या में प्रेटक है, वो देश-विदेश से हर वर्ष यात्रा करते हैं, तो ये तीन कारणों से महत्पून है, हमारी देश की शुरक्षा के लिए महत्पून है, दूसरा ये हमारे वन तथा वननेजियों के लिए इंपोर्टेंट है, और तीसरा ये प्रेटन की दृष्टी से भी काफी बुमिद्दे रिखिये जलवायू पाई जाती है तो बुमिद्दे रिखिये जलवायू कैसे होती है जहां पर तापमान भी वर्ष बर अधिक रहता है और साथ साथ वर्षा भी अधिक होती है तो यहां पर भी तापमान भी अधिक रहता है और वर्षा भी अधिक होती है और इसके कान यहाँ पर घने जंगल पाए जाती है क्योंकि जहाँ पर टेंपरेचर ज्यादा होगा और वर्षा अधिक होगे तो वहाँ पर पेड़ों की उंचाहिए वो अधिक होती है ओके ऐसा ही कुछ यहाँ पर है यहाँ के गर परवत शिखर की बात की जाए तो अंडमान का सर्वोच परवत शिखर है वो माउंट सेडल है 737 मेटर उंचाहिए जो ज्यादा नहीं है जबकि निकोबार दीप समू की बात की जाए तो यहाँ का सर्वोच शिखर है वो माउंट वी स्पोर्ट होते रहते है एक ही सक्रिय जो आला मुखे है इंडिया में एक्टिव जो वॉलकेन है वो है बेरन द्वीप इसके साथ साथ नारकोंडम द्वीप है ये हालांकि निश्क्रिये मृत जो आला मुखे है जिसमें पहले वी स्पोर्ट होते है अब आगे वी स्पोर् अरब सागर में स्तित है, जिसके बारे में हम अलड़ी समझ चुके हैं कि कहां पर इसकी लोकेशन है, एक बार दोबार से में आपको बता दूँ, कि इसकी लोकेशन कहां रहेगी, तो ये केरल में, जो केरल का तट है, मालाबार तट है, उसके पास यहां पर स्तित है, ये लक् प्रवाल दीप कहा जाता है यहां पर कुल दीपों की संख्या की बात करें तो 36 दीप आए जाते हैं जैसे कि हमने बात की अंडेमा निकुबार में 502 दीप हैं तो उसकी तुल नमित बेहद कम यहां पर दीप आए जाते हैं यह 1973 से पहले लका दीवी, मीनिकाई, अमीन दीवी के नाम से जाना जाता था उन्नी सो तीहतर में इसका नाम बदलके लक्ष दीप कर दिया गया है यह कुल 32 वरक किलोमेटर के शेतर में इस्तित है और यहां की राजधानिय वो कवरती है यहां का परशाशनिक मुख्याल है य अब हम बात करते हैं परवाल के जिसकी उपर हमने बात की थी परवाल क्या होते हैं परवाल पॉलिप्स कम समय तक जीवित रहने वाले शुक्षम प्राणी होते हैं शुक्षम जीव होते हैं समुद्री जीव होते हैं और यह कम समय तक जीवित रहते हैं यह आम तोर पे calcium carbonate और जो इनकी अस्तियां होती है dead bodies कह लिजे उनसे टीलों का निर्माण होता है तो ये तीन परकार के टीले बनते एक तो परवाल रोधिका होगी वो बनती है ओके रोधिका मतलब इस तरीके से जो दिवार की तरह होगी दूसरा होगे 30 परवाल भीति जो 30 से जुड़ी होत हमारा जो लक्षदीप समुँ और निर्मित है यहां पर एक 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 एकजामपल दिया गया जिसे ओस्टेलिया का जो great barrier reef है वो परवाल रोधिका का ही एकजामपल है इसी तरह किसे जो परवाल वल्ले है वो दूस्टीप गोलाकार या फिर खोर्ष घोड़े की नाल की आकार वाले होते हैं कई जो द्वीप समू है वो इस आकार के भी पाई जाते हैं ये बात हुई अंडेमान निकोबार द्वीप समू की और बात हुई लक्ष द्वीप समू की अब हम बात करते हैं सेकंड सेग्मेंट की यानकी परशनोतर की आज की इस वरक्षीट पर आधारी 5 आसा और काम करते हैं यह केल्सियम कार्मोनेट चोड़ते हैं चेल्सियम कार्मोनेट और पर्वाल अस्तियों से समुदर में टेलों का निर्माण होता है ओके एक यह होगे पर्वाल पोलिप्स क्या होते हैं अब हम बात करेंगे second question की दूसरा हमारा person दिया गया दूसरा person भी काफी आसान है भारत में कौन-कौन से दीपसमू है उनके हमें नाम लिखने और भारत के राजमतिक मानचीतर पर इनको दर्शाना है तो भारत में दो परमुक दीपसमू है पहला लक्स दीपसमू जो की अरब सागर मिशती थे दूसरा अंडमा निकोबार दीपसमू जो की बंगाल की खाड़े मिशती थे अब इनको हमें मानचीतर पर भी दर्शाना है तो आप मानचीतर को अपनी नोटबुक में पेस्ट कर सकते हो या फिर आप साउथ इंडिया के मानचीतर को ड्रो भी कर सकते हो आसानी से आप ड्रो कर सकते हो मुश्किल नहीं रहेगा तो यहां पर चलिए देखते हैं कहां पर हमारा लक्स दीपसमू तो यह देखे यह है हमारा लक्स दीपसमू जो कि केरल के मालावार तट के पास ती थे और यहाँ पर हमारा हो जाता है अंडे मार निकोबार दिप समू जो कि उत्तर से दक्षन में फेला वाई इसका उत्री भाग है वो अंडे मार कहलाता है दक्षनी भाग है वो निकोबार कहलाता है तो आप इन दोनों को लोकेट करना आप map को paste कर सकते हो अपनी notebook में या फिर इसी map of India को draw करके इनको दर्शा सकते हो अब हम तीसरे person की बात करेंगे तीसरा हमारा person दिया गए लक्स दीप समू की परमुख विशेशता ही हमें बतानी है तो पहली चीज लक्स दीप समू है वो अरब सागर मिशती थे यह दीप परवालों से निर्मित है तीसरा इसमें 36 दीप सामिल है और कवरती यहां की राजधानी है उके इतना लिख दो के काफी रहेगा उसके बात चोथा हमारा person दिया गए चोथा person है अंडमान निकोबार दीप समू की जलवायू कैसी और क्यों है यह हमें बताना है तो अंडमान निकोबार दीप समू है उसकी जलवायू विश्वत यह यानकी क्या है भूमध्य रेखिये भी कह सकते हो क्यों है क्यों कि ये विश्वत्वृत या फिर भुमेद्य रिखा के पास तीत है तो जैसे जलवाईउ भुमेद्य रिखा पर पाई जाते है वैसी जलवाईउ यहां की है उस पर पांच वह पर्षने द्यूपों पर जीवन कठिन क्यों होगा यह बाना जाता है कि द्यूपों पर जो जीवन होता है वो कठिन होता है क्यों होता है तो संसादनों की विवित्ता का अभा होता है यहां पे संसादनों की विवित्ता नहीं पाय जाती यानि कि जैसे हम द तीसरा वहाँ पर महंगाई जाद होती है कोई भी वस्तू आम तोर पर 30% वहाँ पर महंगी मिलती है क्योंकि बाहर से इंपोर्ट की जाती है तो महंगाई अधिक होती है इसके लावा सुनामी और चक्रवात के खत्रों के कारण द्यूपों पर जीवन है कठिन होता है इतना आसान नहीं होता जितना की आम तोर पर स्थलिय भागों के उपर होता है तो ये थी हमारी आज की बेहत आसान वर्क्षिट उमेद करता हूँ ये वर्क्षिट आपको अच्छे लगी होगी ठीक से समझ में आया होगा अगर आपको ये वीडियो ये वर्क्षीट अच्छे लगी तिस वीडियो को इस वर्क्षीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिगा और उमीद करता हूँ कि आप ऐसा शेयर कर भी रहेंगों बहुत सारे बच्चे करें अच्छा लगता है आप भी कीजिए अपने वर्टसप ग्रूप में श उसको शेयर किया जाता है टेलिग्राम के उपर तो अगर आपको चाहिए कि आपको तुरंत वीडियो पब्लिश होती नोटिफिकेशन मिल जाए या फिर आपको ये अपडेट मिल जाए कि अब वीडियो आ चुकी आपकी क्लास की तो उसके लिए आप टेलिग्राम के चैनल